Students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan Classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है और आज हम आप लोगों को UP TGT art 2004 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, तैयब मेहता का प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है दुर्गा, सेकेंड ऑप्शन है सरस्वती, थर्ड ऑप्शन है काली, फोर्थ ऑप्शन है रेवती। तो तैयब मेहता का जो प्रसिद्ध चित्र है वह है काली। ठीक है, तैयब मेहता के और भी चित्र हैं जैसे celebration, Mahishasura, traced bull series और संथालों का बसंत उत्सव आदि। ये सब इनके जो है बहुत ही महत्वपूर्ण चित्र हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह होगा option number 3 Kali. Next question है, तैयब मेहता ने इन शहरों में कार्य किया था। फर्स्ट ऑप्शन है बम्बई मद्रास, सेकेंड ऑप्शन है बम्बई दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है बम्बई बैंगलोर, फोर्थ ऑप्शन है क्या है बम्बई हैदराबाद। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा बम्बई दिल्ली। यहाँ पर बम्बई दिल्ली जो है सही हो जाएगा। तैयब मेहता से रिलेटेड एक तथ्य है, क्या आप लोगों को पता है कि ललित कला अकादमी का प्रथम पुरस्कार किस कलाकार को मिला है? बताइए। जी हाँ, ललित कला अकादमी का प्रथम पुरस्कार जो है वो तैयब मेहता को मिला है। और ये पुरस्कार जो है कब मिला है? तो 1965 ईस्वी में मिला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरा अपने किस कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? फर्स्ट ऑप्शन है चेहरा चित्रांकन, सेकेंड ऑप्शन है नग्न चित्र, थर्ड ऑप्शन है स्थिर वस्तु चित्र, फोर्थ ऑप्शन है प्रकृति चित्र। तो आरा जो है स्थिर वस्तु चित्र के लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ थर्ड ऑप्शन स्थिर वस्तु चित्र जो है वो सही हो जाएगा। और इनका जो पूरा नाम है वह है कृष्ण हवलाजी आरा। ठीक है, और ये क्या है? प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडिशा के सूर्य मंदिर किस शहर में है? फर्स्ट ऑप्शन है पुरी, सेकेंड ऑप्शन है भुवनेश्वर, थर्ड ऑप्शन है कटक, फोर्थ ऑप्शन है कोणार्क। तो उड़ीसा का जो सूर्य मंदिर है वह कोणार्क शहर में स्थित है, इसीलिए इसे कोणार्क का सूर्य मंदिर भी कहते हैं। ठीक है, कोणार्क के सूर्य मंदिर को जो है ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है और इसका निर्माण नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। ठीक है, ये सारे महत्वपूर्ण तथ्य हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर है इसका। फर्स्ट ऑप्शन है टेराकोटा, सेकेंड ऑप्शन है बलुआ पत्थर मूर्तिकला, थर्ड ऑप्शन है संगमरमर मूर्तिकला, फोर्थ ऑप्शन है प्लास्टर मूर्तिकला। तो दिलवाड़ा मंदिर जो है वह है संगमरमर मूर्तिकला। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन संगमरमर मूर्तिकला जो है वह सही हो जाएगा। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची के स्तूप हैं। फर्स्ट ऑप्शन है आकार में चौकोर, सेकेंड ऑप्शन है आकार में आयताकार, थर्ड ऑप्शन है आकार में अर्धवृत्ताकार, फोर्थ ऑप्शन है आकार में त्रिभुजाकार। तो सांची के जो स्तूप हैं वह है आकार में अर्धवृत्ताकार। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन आकार में अर्धवृत्ताकार जो है वह सही हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दिल्ली का लाल किला बनाया गया था किसके पुत्र द्वारा? फर्स्ट ऑप्शन है अकबर, सेकेंड ऑप्शन है औरंगजेब, थर्ड ऑप्शन है हुमायूं, फोर्थ ऑप्शन है जहांगीर। तो दिल्ली का लाल किला जो है वह जहांगीर के पुत्र द्वारा बनाया गया था, जहांगीर के पुत्र शाहजहां द्वारा बनाया गया था। यहाँ फोर्थ ऑप्शन जहांगीर सही हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइकल एंजेलो किसके समय में हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन है फाजिज्म, सेकेंड ऑप्शन है घन चित्रण शैली, थर्ड ऑप्शन है पुनर्जागरण, फोर्थ ऑप्शन है आभास चित्रण। तो माइकल एंजेलो जो है वह पुनर्जागरण के समय में हुआ था। यहाँ थर्ड ऑप्शन पुनर्जागरण जो है वो सही हो जाएगा। और माइकल एंजेलो जो है वो मूर्तिकार, चित्रकार, वास्तुकार आदि थे। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम कुमार प्रसिद्ध हैं अपने। फर्स्ट ऑप्शन है मानव चित्रों के लिए, सेकेंड ऑप्शन है प्रकृति चित्रण के लिए, थर्ड ऑप्शन है स्थिर वस्तु चित्रों के लिए, फोर्थ ऑप्शन है समुद्र चित्रण के लिए। तो राम कुमार जो प्रसिद्ध हैं प्रकृति चित्रण के लिए, राम कुमार प्रसिद्ध है प्रकृति चित्रण के लिए, इसलिए यहाँ सेकेंड ऑप्शन प्रकृति चित्रण के लिए जो है वह सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार किसके द्वारा बनाया गया था? फर्स्ट ऑप्शन है शाहजहां, सेकेंड ऑप्शन है अकबर, थर्ड ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, फोर्थ ऑप्शन है हुमायूं। तो कुतुब मीनार जो है वह किसके द्वारा बनाया गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन कुतुबुद्दीन ऐबक सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में पाई गई सीलें किस माध्यम में बनाई गई हैं? फर्स्ट ऑप्शन है ब्रोंज, सेकेंड ऑप्शन है मार्बल, थर्ड ऑप्शन है ग्रेनाइट, फोर्थ ऑप्शन है टेराकोटा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह होगा टेराकोटा। सीने का मतलब यहाँ मोहर से है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है फोर्थ ऑप्शन टेराकोटा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? फर्स्ट ऑप्शन है 34, सेकेंड ऑप्शन है 35, थर्ड ऑप्शन है 36, फोर्थ ऑप्शन है 33। तो एलोरा में जो है 34 गुफाएं हैं। कुल कितनी गुफाएं हैं? तो 34 गुफाएं हैं। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन जो है वह सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? फर्स्ट ऑप्शन है विष्णु मंदिर, सेकेंड ऑप्शन है राम मंदिर, थर्ड ऑप्शन है कैलाश का मंदिर, फोर्थ ऑप्शन है लक्ष्मी का मंदिर। तो ये तो सभी जानते होंगे कि जो एलोरा का कैलाश मंदिर है वह एलोरा की जान है, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है कैलाश का मंदिर वो सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता एलोरा के गुफाओं को सबसे पहले किसने देखा? फर्स्ट ऑप्शन है वेनसोंग, सेकेंड ऑप्शन है एडवर्ड, थर्ड ऑप्शन है एलेक्स, फोर्थ ऑप्शन है रिचर्ड। तो अजंता एलोरा के गुफाओं को जो है सबसे पहले वेनसोंग ने देखा था। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन वेनसोंग सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंदरिया का महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है अजंता, सेकेंड ऑप्शन है एलोरा, थर्ड ऑप्शन है खजुराहो, फोर्थ ऑप्शन है एलिफेंटा। तो कंदरिया का महादेव मंदिर जो है वो खजुराहो में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है? खजुराहो में स्थित है। और खजुराहो जो है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। यहाँ थर्ड ऑप्शन खजुराहो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल गुंबज कहाँ पर स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है बीजापुर, सेकेंड ऑप्शन है गोलकुंडा, थर्ड ऑप्शन है फतेहपुर, फोर्थ ऑप्शन है सहारनपुर। गोल गुंबज जो है वह बीजापुर में स्थित है। बीजापुर कर्नाटक में गोल गुंबज स्थित है। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। और गोल गुंबज क्या है? तो गोल गुंबज मकबरा है, ठीक है, गोल गुंबज मकबरा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतर मंतर किसने बनवाया था? फर्स्ट ऑप्शन है राजा जय सिंह, सेकेंड ऑप्शन है राजा सवाई सिंह, थर्ड ऑप्शन है राजा मान सिंह, फोर्थ ऑप्शन है राजा माधव सिंह। तो जंतर मंतर किसने बनवाया था? राजा सवाई सिंह ने। यहाँ सेकेंड ऑप्शन राजा सवाई सिंह जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? फर्स्ट ऑप्शन है अकबर, सेकेंड ऑप्शन है बाबर, थर्ड ऑप्शन है जहांगीर, फोर्थ ऑप्शन है शाहजहां। तो हुमायूं का मकबरा जो है वो अकबर ने बनवाया था। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन अकबर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्ट्री टावर कहाँ पर स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, सेकेंड ऑप्शन है रणथंभौर, थर्ड ऑप्शन है जयपुर, फोर्थ ऑप्शन है बीकानेर। तो विक्ट्री टावर या विजय स्तंभ जो है वो चित्तौड़गढ़ में है, ठीक है, वो चित्तौड़गढ़ में स्थित है। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन चित्तौड़गढ़ जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा के चित्रों का विषय क्या था? फर्स्ट ऑप्शन है पौराणिक, सेकेंड ऑप्शन है प्राकृतिक, थर्ड ऑप्शन है ऐतिहासिक, फोर्थ ऑप्शन है राजनैतिक। तो ये तो सभी जानते हैं कि राजा रवि वर्मा के चित्रों का विषय जो है वो पौराणिक था। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन पौराणिक सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1819 ग्रुप कहाँ गठित हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन है बम्बई, सेकेंड ऑप्शन है कलकत्ता, थर्ड ऑप्शन है पटना, फोर्थ ऑप्शन है बड़ौदा। तो ग्रुप 1890 जो है वो बड़ौदा में गठित हुआ था, ठीक है। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन बड़ौदा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से 1819 ग्रुप के कौन हैं? फर्स्ट ऑप्शन है हिम्मत शाह, सेकेंड ऑप्शन है जग्गू भाई शाह, थर्ड ऑप्शन है नटवर शाह, फोर्थ ऑप्शन है सतीश गुजराल। तो यहाँ पर जो है हिम्मत शाह ग्रुप 1890 के सदस्य हैं, ठीक है। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन हिम्मत शाह सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1819 ग्रुप का कौन कलाकार प्रसिद्ध चित्रकार, कवि और कला इतिहासकार था? फर्स्ट ऑप्शन है GM Sheikh, second option है नीलिमा शेख, थर्ड ऑप्शन है M Pandya, fourth option है ज्योति भट्ट।
तो वो कौन है? यहाँ इसका राइट आंसर जो होगा वो GM Sheikh हो जाएगा, यानी कि गुलाम मोहम्मद शेख, जो प्रसिद्ध चित्रकार, कवि और कला इतिहासकार थे। ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रुप 1890 का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन था? फर्स्ट ऑप्शन है हिम्मत शाह, सेकेंड ऑप्शन है GM Sheikh, third option है ज्योति भट्ट, फोर्थ ऑप्शन है जयराम पटेल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह क्या हो जाएगा? जी हाँ, ज्योति भट्ट। यहाँ पर राइट आंसर जो है ज्योति भट्ट हो जाएगा। ये ग्रुप 1890 के प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था जो अपनी जलाई जली लकड़ी की मूर्ति कला के लिए जाना जाता था? फर्स्ट ऑप्शन है बलवीर सिंह कट, सेकेंड ऑप्शन है शंकु चौधरी, थर्ड ऑप्शन है जयराम पटेल, फोर्थ ऑप्शन है सरबरी राय चौधरी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो होगा जय राम पटेल। यहाँ गे राम पटेल लिखा है, ये गलत है, यहाँ होगा जय राम पटेल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है? सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है जैक्सन पोलाक, सेकेंड ऑप्शन है वासरली, थर्ड ऑप्शन है एंडी वॉरहोल, फोर्थ ऑप्शन है पॉल क्ली। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह क्या हो जाएगा? जी बताइए। यहाँ पर राइट आंसर जो है वह हो जाएगा एंडी वॉरहोल। ठीक है, क्या हो जाएगा? एंडी वॉरहोल। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन एंडी वॉरहोल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र शांति किसके द्वारा बनाया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है पिकासो, सेकेंड ऑप्शन है सल्वाडोर डली, थर्ड ऑप्शन है FN Souza, fourth option है वॉन गॉग। तो यहाँ पर जो शांति चित्र है वह किसका है? पिकासो का है। ठीक है, किसका है? पिकासो का। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन पिकासो जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप कलाकार का नाम बताएं। फर्स्ट ऑप्शन है एंडी वॉरहोल, सेकेंड ऑप्शन है कीथ क्लूजनर, थर्ड ऑप्शन है वासरली, फोर्थ ऑप्शन है रुबेंस। तो यहाँ पर जो ऑप कलाकार हैं वह कौन है? वासरली हैं। ठीक है, वह कौन है? वासरली है। इनका पूरा नाम विक्टर वासरली है। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? फर्स्ट ऑप्शन है गॉगेन, सेकेंड ऑप्शन है वॉन गॉग, थर्ड ऑप्शन है सीजन, फोर्थ ऑप्शन है पिकासो। तो अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? जी हाँ, पिकासो प्रसिद्ध हैं। हाँ, पिंक पीरियड के लिए जो है पिकासो प्रसिद्ध हैं। और इनका पिंक पीरियड कब से कब तक था? 1904 से 1906 तक। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटैटो ईटर का प्रसिद्ध चित्र किसके द्वारा बनाया गया? फर्स्ट ऑप्शन है रूबेंस, सेकेंड ऑप्शन है रेम्ब्रा, थर्ड ऑप्शन है वॉन गॉग, फोर्थ ऑप्शन है अमृता शेरगिल। तो बताइए यहाँ पर कौन सा राइट ऑप्शन होगा? जी हाँ, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह होगा वॉन गॉग। इसमें वैन गॉग लिखा है, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ राइट जो आंसर है वो होगा वॉन गॉग। ठीक है, इनका पूरा नाम है विंसेंट वॉन गॉग और ये जो है उत्तर प्रभाववाद के कलाकार हैं और इनको जो है डच कलाकार भी कहा जाता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग है। फर्स्ट ऑप्शन है पीटर पोलॉक, सेकेंड ऑप्शन है जैक्सन पोलॉक, थर्ड ऑप्शन है हेनरी मातिस, फोर्थ ऑप्शन है हेनरी मूर। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, जॉय ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग किसकी है? हेनरी मातिस की है। ठीक है, किसकी है? तो हेनरी मातिस की है। और हेनरी मातिस को जो है फाववादी कलाकार भी कहते हैं। ठीक है, फाववादी कलाकार किसे कहते हैं? तो हेनरी मातिस को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने लंचियन ग्रास नामक पेंटिंग बनाई? फर्स्ट ऑप्शन है मोनेट, सेकेंड ऑप्शन है मैनेट, थर्ड ऑप्शन है रिनोइन, फोर्थ ऑप्शन है डेगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा मैनेट। ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा? मैनेट सही हो जाएगा। और लंचियन ग्रास को कभी कभी तृण पर भोजन करके भी चित्र इसका पूछते हैं। ठीक है, और ये जो चित्र है वो कहाँ सुरक्षित है? म्यूसी दा ओर से पेरिस में ये जो है सुरक्षित है, ये चित्र संग्रहित है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्र किसके जीवन पर आधारित हैं? फर्स्ट ऑप्शन है जैन, सेकेंड ऑप्शन है बुद्ध, थर्ड ऑप्शन है महावीर, फोर्थ ऑप्शन है यीशु मसीह। तो अजंता के जो चित्र है वो बुद्ध के जीवन पर आधारित हैं। यहाँ सेकेंड ऑप्शन बुद्ध जो है सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है नई दिल्ली, सेकेंड ऑप्शन है जयपुर, थर्ड ऑप्शन है माउंट आबू, फोर्थ ऑप्शन है जोधपुर। तो यहाँ जो दिलवाड़ा मंदिर है वो कहाँ स्थित है? माउंट आबू में स्थित है। यहाँ थर्ड ऑप्शन माउंट आबू जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविड की मूर्ति किस मूर्तिकार ने बनाई थी? फर्स्ट ऑप्शन है लियोनार्डो, सेकेंड ऑप्शन है रॉडिन, थर्ड ऑप्शन है माइकल एंजेलो, फोर्थ ऑप्शन है रिनोयर। तो डेविड की मूर्ति किसने बनाई थी? जी हाँ, माइकल एंजेलो ने बनाई थी। डेविड की मूर्ति जो है माइकल एंजेलो ने बनाई थी और ये माइकल एंजेलो जो है उच्च पुनर्जागरण काल के कलाकार हैं। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदु चित्रण पद्धति आरंभ करने वाले कलाकार का नाम बताएं। फर्स्ट ऑप्शन है डेगा, सेकेंड ऑप्शन है रिनौ, थर्ड ऑप्शन है वॉन्गॉग, फोर्थ ऑप्शन है सूरत। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन सूरत। ठीक है, यहाँ पर सूरत सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन प्रसिद्ध फाजिज्म कलाकार था? फर्स्ट ऑप्शन है बोत्तिचेली, सेकेंड ऑप्शन है मेडिसी, थर्ड ऑप्शन है हेनरी मातिस, फोर्थ ऑप्शन है रिनाओ। तो जो फाजिज्म कलाकार है वह है हेनरी मातिस। ठीक है, हेनरी मातिस को फाजिज्म या फाववादी या जंगलवादी कलाकार कहा जाता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के.जी. सुब्रमण्यम की प्रसिद्ध पेंटिंग है। फर्स्ट ऑप्शन है स्वतंत्रता, सेकेंड ऑप्शन है अनुष्ठान, थर्ड ऑप्शन है यात्रा, फोर्थ ऑप्शन है सेंट एंड्रयूज में विवाह। तो ये जो के.जी. सुब्रमण्यम की प्रसिद्ध पेंटिंग है वो है सेंट एंड्रयूज में विवाह। यहाँ फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृता शेरगिल की माँ थी। फर्स्ट ऑप्शन है अमेरिकी, सेकेंड ऑप्शन है भारतीय, थर्ड ऑप्शन है हंगेरियन, फोर्थ ऑप्शन है अंग्रेज। तो अमृता शेरगिल की माँ जो थी वो क्या थी? हंगेरियन थी। यहाँ थर्ड ऑप्शन हंगेरियन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृता शेरगिल के कार्य को किसने प्रोत्साहित किया था? फर्स्ट ऑप्शन है पिकासो, सेकेंड ऑप्शन है जामिनी राय, थर्ड ऑप्शन है पॉल गोगेन, फोर्थ ऑप्शन है वॉन गॉग।
तो अमृता शेरगिल के कार्य को किसने प्रोत्साहित किया था? जामिनी राय जी ने प्रोत्साहित किया था। यहाँ सेकेंड ऑप्शन जामिनी राय जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम किंकर का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है न्यूट फेम्ड, सेकेंड ऑप्शन है पहाड़ी परिवार, थर्ड ऑप्शन है संथाल परिवार, फोर्थ ऑप्शन है राजस्थानी परिवार। तो जो राम किंकर बैच का प्रसिद्ध कार्य है वह है संथाल परिवार। ठीक है, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन संथाल परिवार जो है वो सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सैलोज मुखर्जी हैं एक, फर्स्ट ऑप्शन है आकारवादी, सेकेंड ऑप्शन है रंगवादी, थर्ड ऑप्शन है घन चित्रणवादी, फोर्थ ऑप्शन है प्रभाववादी। तो सैलोज मुखर्जी जो है वो क्या है? प्रभाववादी हैं। ठीक है, सैलोज मुखर्जी प्रभाववादी चित्रकार हैं। अगर यहाँ ऑप्शन में प्रभाववादी नहीं होता तो फिर यहाँ पर जो है रंगवादी सही हो जाता। ठीक है, तो प्रभाववादी जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी है और रंगवादी जो है उसको सेकेंड प्रायोरिटी देंगे। ठीक है, यहाँ फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवनींद्रनाथ टैगोर जाने जाते हैं इसके लिए। फर्स्ट ऑप्शन है सेरीग्राफी, सेकेंड ऑप्शन है अपारदर्शी वर्ण चित्रण, थर्ड ऑप्शन है जल रंग वॉश तकनीक, फोर्थ ऑप्शन है पोर्ट्रेचर। तो अवनींद्रनाथ टैगोर जो है जाने जाते हैं अपने वॉश तकनीक के लिए। ठीक है, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जल रंग वॉश तकनीक जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ययाति पेंटिंगों की एक श्रृंखला है जो बनाई गई है इनके द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन है अंजलि एला मेनन, सेकेंड ऑप्शन है राम कुमार, थर्ड ऑप्शन है रामचंद्रन नायर, फोर्थ ऑप्शन है बीसी सान्याल। तो बताइए यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा? जी हाँ, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा रामचंद्रन नायर। ठीक है, यहाँ पर जो है रामचंद्रन नायर जो है वो सही हो जाएगा। इनका पूरा नाम जो है अच्युत रामचंद्रन नायर है। ठीक है, और ये ययाति जो है एपिक म्यूरल है। यह महाभारत पर जो है आधारित श्रृंखला है और इसकी माप है 7 × 60 फीट। ठीक है, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन रामचंद्रन नायर सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीसी सान्याल थे इनके समकालीन। फर्स्ट ऑप्शन है राजा रवि वर्मा, सेकेंड ऑप्शन है अमृता शेरगिल, थर्ड ऑप्शन है वॉन गॉग, फोर्थ ऑप्शन है सीजन। तो बीसी सान्याल किसके समकालीन थे? अमृता शेरगिल के। ठीक है, यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन अमृता शेरगिल जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अजंता में कितनी गुफाएं हैं? फर्स्ट ऑप्शन है 30, सेकेंड ऑप्शन है 28, थर्ड ऑप्शन है 29, फोर्थ ऑप्शन है 27। तो अजंता में कितनी गुफाएं हैं? 30 गुफाएं हैं। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाएं कब प्रकाश में आईं? फर्स्ट ऑप्शन है 1818, सेकेंड ऑप्शन है 1816, थर्ड ऑप्शन है 1819, फोर्थ ऑप्शन है 1800। तो अजंता गुफाएं कब प्रकाश में आई? तो 1819 ईस्वी में। ठीक है, कब आई? 1819 ईस्वी में जो है अजंता गुफाओं की खोज हुई और किसने की? तो जॉन स्मिथ ने की। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन 1819 सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाएं किस धर्म पर आधारित हैं? फर्स्ट ऑप्शन है जैन, सेकेंड ऑप्शन है बौद्ध, थर्ड ऑप्शन है ईसाई, फोर्थ ऑप्शन है हिंदू। तो अजंता गुफाएं जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित गुफा है। यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन बौद्ध धर्म जो है सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अजंता की भित्ति चित्रकारी में सतह को तैयार करने में किस तकनीक को अपनाया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है, क्या है फर्स्ट ऑप्शन? चावल की भूसी और गोंद सहित गाय का गोबर। सेकेंड ऑप्शन है चावल की भूसी और गोंद सहित पत्थर पाउडर। थर्ड ऑप्शन है चावल की भूसी और गोंद सहित चिड़िया की बीट। फोर्थ ऑप्शन है चावल की भूसी और गोंद सहित मिट्टी। तो बताइए यहाँ राइट आंसर क्या हो सकता है? तो यहाँ जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, चावल की भूसी और गोंद सहित गाय का गोबर। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफाएं स्थित हैं यहाँ। फर्स्ट ऑप्शन है पंजाब, सेकेंड ऑप्शन है मध्य प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है ओडिशा, फोर्थ ऑप्शन है महाराष्ट्र। तो ये तो सबको पता होगा कि अजंता गुफाएं कहाँ हैं? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है। ठीक है, यहाँ फोर्थ ऑप्शन महाराष्ट्र जो है वो सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला किस अवधि की में विकसित हुई? ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन है 19वीं से 20वीं शताब्दी, सेकेंड ऑप्शन है 16वीं से 17वीं शताब्दी, थर्ड ऑप्शन है 11वीं से 12वीं शताब्दी, फोर्थ ऑप्शन है 16वीं शताब्दी। तो बताइए यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा 16वीं से 17वीं शताब्दी। ठीक है, यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। राजस्थानी पेंटिंगों के पसंदीदा विषय थे। फर्स्ट ऑप्शन है राम सीता, सेकेंड ऑप्शन है रावण मंदोदरी, थर्ड ऑप्शन है राधा कृष्ण, फोर्थ ऑप्शन है अप्सराएं। तो राजस्थानी जो चित्रण के लिए सबसे पसंदीदा विषय जो थे वो थे राधा कृष्ण के। यहाँ थर्ड ऑप्शन राधा कृष्ण जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी पेंटिंगें किस समय विकसित थी? फर्स्ट ऑप्शन है विलंबित 17 से प्रारंभिक 18वीं शताब्दी, सेकेंड ऑप्शन है प्रारंभिक 15 से विलंबित 17वीं शताब्दी, थर्ड ऑप्शन है विलंबित 18 और प्रारंभिक 19वीं शताब्दी, फोर्थ ऑप्शन है प्रारंभिक 18 और विलंबित 19वीं शताब्दी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा विलंबित 18 और प्रारंभिक 19वीं शताब्दी। यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 जो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल सम्राट जहांगीर के समय का प्रसिद्ध पेंटर था। फर्स्ट ऑप्शन है उस्ताद मातलूब, सेकेंड ऑप्शन है उस्ताद मखमूर, थर्ड ऑप्शन है उस्ताद महबूब, फोर्थ ऑप्शन है उस्ताद मंसूर। तो ये तो सभी जानते हैं जहांगीर के समय का जो प्रसिद्ध पेंटर था वह था उस्ताद मंसूर। यहाँ फोर्थ ऑप्शन जो है उस्ताद मंसूर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो अवधि की प्रसिद्ध नृत्य करती लड़की की मूर्ति है इसकी। फर्स्ट ऑप्शन है plaster of Paris, second option है टेराकोटा, थर्ड ऑप्शन है कांसा, फोर्थ ऑप्शन है पत्थर। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कांसा। थर्ड ऑप्शन कांसा यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। और ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति है, ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूत शैली के चित्रों को इस नाम से भी जाना जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है मुगल शैली, सेकेंड ऑप्शन है राजस्थानी और हिंदू शैली, थर्ड ऑप्शन है गुजराती शैली, फोर्थ ऑप्शन है मारवाड़ शैली। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा राजस्थानी और हिंदू शैली। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र किसने लिखा था? फर्स्ट ऑप्शन है SH Ara, second option है गायतोंडे, थर्ड ऑप्शन है FN Souza, fourth option है आरा। तो प्रगतिवादी समूह का जो घोषणा पत्र है वो किसने लिखा था? FN सूजा ने लिखा था। ठीक है, फ्रांसिस न्यूटन सूजा ने जो है प्रगतिवादी कलाकार समूह या पैक का या प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का घोषणा पत्र लिखा था। यहाँ थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पेंट किया था लैंप और मकड़ी के बीच? फर्स्ट ऑप्शन है आरा, सेकेंड ऑप्शन है रजा, थर्ड ऑप्शन है राम कुमार, फोर्थ ऑप्शन है MF Hussain. तो लैंप और मकड़ी के बीच किसने चित्रित किया था? ये चित्र है MF Hussain का। यहाँ फोर्थ ऑप्शन जो है MF Hussain वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्र जमीन किसका बनाया हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन है तैयब मेहता, सेकेंड ऑप्शन है MF Husain, third option है SH Raza, fourth option है आरा। तो जमीन चित्र जो है ये भी MF Hussain ने बनाया था। ठीक है, यहाँ सेकेंड ऑप्शन जो है MF Hussain सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, through the eyes of an artist film किसने बनाई थी? फर्स्ट ऑप्शन है रामचंद्रन, सेकेंड ऑप्शन है MF Husain, third option है IS Johar, fourth option है ज्योति भट्ट। तो ये फिल्म जो है वो बनाई थी MF Hussain ने। यहाँ पर जो है सेकेंड ऑप्शन MF Hussain सही हो जाएगा। यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन MF Hussain सही हो जाएगा। ठीक है, इस वीडियो में जो है 2004 के 60 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के क्वेश्चन जो है हम सॉल्व करवाएंगे। ठीक है जी, तो इसी तरह पढ़ते रहिए और Revision करते रहिए। Thank you so much.